चलिए तो एक question देखते हैं। ये question एफबी पे बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग पे है, बहुत सारे लोग इसे शेयर कर रहे हैं और इस question का हम सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करते हैं। Question में गिवन है a rabbit saw nine elephants while going to the river, every elephant saw three monkeys were going to the river, every monkey having one tortoise in each hand, how many animals were going to the river. आपको इस question में ये बताना है कि फाइनली टोटल कितने एनिमल हैं जो river की तरफ, नदी की तरफ जा रहे हैं। तो चलिए इस question को हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं और आसान question है, ये ट्रेंडिंग पे है, एफबी पे चल रहा है, इसको हम देखते हैं कैसे सॉल्व करना है। तो सबसे पहले पहला स्टेटमेंट जो है उसमें गिवन है हमें a rabbit saw nine elephant while going to the river. यहाँ पे ध्यान हमें क्या रखना है, देखिए जा कौन रहा है, अ रैबिट सॉ नाइन एलिफेंट, मतलब एक खरगोश ने कितने एलिफेंट को देखा, नाइन एलिफेंट्स को देखा। While going to the river मतलब नदी की तरफ जाते हुए, रैबिट जो है वो नदी की तरफ जब जा रहा था तब उसने कितने एलिफेंट्स को देखा, नाइन एलिफेंट्स को। That means rabbit जा रहा था river की तरफ और उसने इस जाते हुए during this while going to the river मतलब जब ये रैबिट नदी की तरफ जा रहा था तब उसने नाइन एलिफेंट्स को देखा। इसमें ये नहीं गिवन है कि ये नाइन एलिफेंट river की तरफ जा रहे थे, नदी की तरफ जा रहे थे या नहीं। That means अभी यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कौन जा रहा है नदी की तरफ, सिर्फ और सिर्फ रैबिट जा रहा है। फर्स्ट स्टेटमेंट में सिर्फ कौन जा रहा है, रैबिट जा रहा है। चलिए अब आगे देखते हैं। नेक्स्ट जो स्टेटमेंट है हमारा, नेक्स्ट स्टेटमेंट कहता है every elephant saw three monkeys were going to the river. अब आप देखिए जो नाइन एलिफेंट थे वो सारे के सारे नाइन एलिफेंट जब खड़े हुए थे तो उन्होंने देखा कि तीन मंकी कहाँ की तरफ जा रहे हैं, नदी की तरफ। अब यहाँ पे कुछ लोग समझेंगे कि हर एक एलिफेंट ने, हर एक हाथी ने तीन मंकीज को देखा तो टोटल तो हो जाएंगे ट्वेंटी सेवन, लेकिन ऐसा नहीं है। जब तीन मंकी जा रहे होंगे तो उन्हीं तीन मंकी को पहला, अ, एलिफेंट देखेगा, उन्हीं को दूसरा, उन्हीं को तीसरा। That means यहाँ पे ये जो तीन एलिफेंट, सॉरी नाइन एलिफेंट्स हैं, ये देख रहे हैं कि तीन जो मंकी हैं, थ्री मंकीज, वो कहाँ की तरफ जा रहे हैं, river की तरफ जा रहे हैं, नदी की तरफ तीनों मंकीज जा रहे हैं। मतलब हर, भले ही इसमें लिखा है कि एवरी एलिफेंट सॉ, तो हर एक एलिफेंट उन्हीं तीनों मंकीज को देखेगा जो कि किसकी तरफ जा रहे हैं, river की तरफ जा रहे हैं। That means यहाँ पे तीन मंकी जा रहे हैं river की तरफ और एक उससे पहले क्या जा रहा था, रैबिट जा रहा था, लेकिन एलिफेंट नहीं जा रहे हैं river की तरफ, ये चीज़ ध्यान रखना। तो तीन मंकी और एक रैबिट हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं, स्टेटमेंट में आगे गिवन है Every monkey having one tortoise in each hand. अब हर मंकी के पास एक हाथ में एक टोरिटॉइज है, एक कछुआ है। मंकी के कितने हाथ होंगे? दो हाथ होंगे। तो दोनों हाथों में कितने टोरिटॉइज हो गए? दो टोरटॉइज हो गए, मतलब दो कछुए हो गए। तो हर मंकी के साथ कितने कछुए जा रहे हैं? दो कछुए जा रहे हैं। जब मंकी river की तरफ जा रहा है, if monkey is going towards the river then tortoise are also going towards the river. मतलब अगर हम देखें तो थ्री मंकीज के साथ में सिक्स टोरटॉइज भी कहाँ की तरफ जा रहे हैं? ये भी हमारे river की तरफ जा रहे हैं। That means यहाँ पे सिक्स तो हो गए ये टोरिटॉइज और थ्री हो गए ये मंकीज। तो टोटल ये सभी भी कहाँ की तरफ जा रहे हैं? river की तरफ जा रहे हैं। ध्यान रखना सिक्स टोरिटॉइज भी river की तरफ जा रहे हैं क्योंकि वो मंकी के साथ हैं, और तीन मंकी भी किसकी तरफ जा रहे हैं? river की तरफ जा रहे हैं। तो अब आप सोचिए कि पूरे के पूरे question में यहाँ पे अब हमने देखा है कि क्या every monkey having one tortoise, तो टोटल हर एक मंकी के साथ कितने टोरिटॉइज हो गए? Every monkey having one tortoise in one hand, तो टोटल हर मंकी के पास दो दो टोरिटॉइज हो गए, मतलब छः टोरिटॉइज और तीन मंकी, तो छः और तीन नाइन, नाइन एनिमल्स तो ये जा रहे हैं। और एक पहले हमने देखा था स्टार्टिंग में कि ये क्या जा रहा था, ये रैबिट, एक हमारा जो रैबिट था वो भी कहाँ की तरफ जा रहा था? river की तरफ। ये जो नाइन एलिफेंट्स हैं ये river की तरफ नहीं जा रहे थे, एक रैबिट river की तरफ जा रहा था और उसके बाद हमने देखा है कि तीन मंकी, थ्री मंकीज और सिक्स टोरटॉइज यानी कि खरगोश, ये भी river की तरफ जा रहे थे। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो ओवरऑल यहाँ पे हमें समझ में आ रहा है कि कौन-कौन जा रहा है। एक रैबिट और सिक्स हो गए हमारे क्या टोरटॉइज और थ्री हो गए मंकी, तो सिक्स और थ्री नाइन, नाइन और वन रैबिट तो टेन। तो टोटल कितने एनिमल्स हैं? टेन एनिमल्स हैं जो किसकी तरफ जा रहे हैं? रिवर्स की तरफ जा रहे हैं। तो यहाँ जो कंफ्यूजन हो सकता है लोगों को, वो एक तो ये हो सकता है कि लोग समझेंगे कि एलिफेंट भी river की तरफ जा रहे हैं, एक वो गलती कर सकते हैं। दूसरी गलती लोग ये कर सकते हैं कि हर एलिफेंट ने तीन मंकी को देखा तो उन्हें लगेगा कि ट्वेंटी सेवन मंकीज़ हैं, जबकि यहाँ पे मंकी भी कितने रहेंगे? थ्री टोटल मंकी रहेंगे। तो इस तरीके से इस question का आंसर है total ten elements were going to the river. तो हमारे वीडियोस अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो इनको लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक he हैं जो हमें मोटिवेट करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाने के लिए। अगर आपको लगता है हमारे वीडियोस आपके काम आ रहे हैं या नॉलेजेबल हैं तो इनको ल-, बाकी लोगों के साथ शेयर कीजिए, जिससे बाकी लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें। और हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, इससे आप लोगों तक लेटेस्ट अपडेट और नोटिफिकेशन पहुंचते रहेंगे। Thank you so much.